तो दादा भैया मिशी को सबन को की डोबो जोहार। तो चलिए आज हम क्या सीखने वाले हैं, तो बोर्ड पर हम देखते हैं कि आज हम लोग क्या सीखने वाले हैं, लेकिन कुछ खास सीखने वाले हैं हम लोग आज। क्या खास सीखने वाले हैं? तो कोल शब्दांश के पहले Prefix जोड़ना सीखेंगे। वाह क्या मज़ेदार, आज बहुत ही अच्छा मज़ेदार हम लोग कोल भाषा में सीखने वाले हैं। यानी कोल भाषा में Prefix कौन कौन सा होता है उसमें से आज एक सीखेंगे। तो Prefix क्या होता है कोल भाषा में, कौन सा Prefix है, आइए हम लोग शब्दांश के आगे, आप तो जानते ही हैं कि Prefix क्या होता है, शब्दों के आगे जोड़कर लगाया जाता है, है ना। ये सी बात, छोटी सी बातें तो आप लोग जानते ही हैं। तो Prefix क्या करेंगे, तो ये शब्दांश है, शब्दांश है, इसके आगे हम लोग Prefix जोड़ेंगे। तो कोल भाषा में कौन सा Prefix है, तो कोल भाषा में वो Prefix आ है। कौन सा है, तो वो आ है। तो चलिए हम लोग आ लगाते हैं इन शब्दांशों के आगे और देखते हैं कि इसका क्या कमाल हो रहा है। तो प के आगे आ लगाएं, पे के आगे आ लगाएं, ले के आगे आ लगाएं, बु के लगे आ लगाएं, और किन के आगे आ, और किंग के आगे आ, और लिंग के आगे आ, और बेन के आगे आ, रमे के आगे आ, और जो के आगे आ। अ का हम कुछ एक बहुत ही अच्छा खास चीज़ बताएंगे, आगे चलते हैं। तो चलिए, ये शब्दांश के आगे आ लग गया तो ये कौन सा शब्द बना, तो चलिए इसको जोड़ देते हैं। तो आ और प मिल गया, अप हो गया। आ और पे मिले तो आपे हो गया। अ और ले मिले तो ये आले हो गया। अ और बु मिलेगा तो ये अबू हो जाएगा। और अ और किन मिलेगा तो ये अकिन हो जाएगा। और अ और किंग मिलेगा तो ये क्या हो जाएगा, अकिंग हो जाएगा। और अ और लिंग मिलेगा तो ये अलिंग हो जाएगा। अ और बेन मिलेगा तो ये अबेन हो जाएगा। अ और र में मिलेगा तो ये अरमे हो जाएगा। और अ और जो मिलेगा तो ये अज बनेगा। लेकिन आप कहेंगे दादा शब्द तो बन गया, शब्द का मीनिंग क्या होगा, इसका अर्थ क्या है? तो धैर्य रखिए, हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे ना आप लोगों को। पहले ये Prefix तो सीख लिए आज हम। ये शब्दांश है, शब्दांश के आगे हम Prefix आज अ जो होता है एक Prefix होता है, ये हम सीख लिए आज हम। छोटे छोटी चीज़ सीखते चलिए, है ना। तो जो मज़े की बात बताने जा रहे थे कि आप पढ़ते कैसे हैं, ठीक है ना। तो हिंदी में क्या होता है, इसको अ पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं इसको आप? अ पढ़ते हैं। लेकिन आप अगर कोल भाषा के प्रोनाउंसिएशन में जाएंगे तो इस अ को आपको अ पढ़ना पड़ेगा। क्या पढ़ना पड़ेगा? अ। तो इस पर ध्यान दीजिएगा। तो ये हो जाएगा अ और प, अप हो जाएगा। अ और पे, आपे हो जाएगा। अ और ले, आले हो जाएगा। अ और बु, अबू हो जाएगा। अ और किन, अकिन हो जाएगा। अ और किंग, अकिंग हो जाएगा। अ और लिंग, अलिंग हो जाएगा। अ और बेन, आबेन हो जाएगा। अ और रमे, अरमे हो जाएगा। अ और जो, अज हो जाएगा। ठीक है ना। ये मैंने खास चीज़ बता दी है ना पढ़ने वाली कि अ को अ पढ़ना है, ठीक है ना। जैसे कि आप क पढ़ते हैं ना, तो क को हिंदी में क पढ़ते हैं, लेकिन आप कोल भाषा में इसको जब प्रोनाउंसिएशन पढ़ेंगे तो क को आप क पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? क पढ़ेंगे। इस चीज़ को आप ध्यान दीजिए, बाकी चीज़ें आसान करता जाऊंगा मैं। तो सभी को पुनः डोबा जोहार। कैसा लगा वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को बहुत लोगों तक पहुंचाइए और कोल भाषा सिखाइए। मैं आप लोगों के साथ में हूँ। जोहार।